हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका the student channel में। RRB CBT-2 में जिन लोगों ने Electrician Trade लिया हुआ है उसमें ये चैप्टर है Transformer, और Transformer का ये दूसरा पार्ट है। इससे पहले मैंने पहला पार्ट अपलोड किया हुआ है, तो उसको आप जो है प्लेलिस्ट में जा कर के उस पार्ट को देख सकते हैं। उसमें मैंने जो है इंपॉर्टेंट थियरीज, Transformer का इंट्रोडक्शन और कितने टाइप के होते हैं उसके बारे में मैंने बताया है, और उसमें मैंने न्यूमेरिकल्स भी कराए हुए हैं। इस पार्ट में हम जो है EMF इक्वेशन और Transformer में जो लॉसेस हैं और उससे रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल्स जो है उसको हम cover करेंगे। तो अभी तक जिन लोगों ने channel ko subscribe नहीं किया है, channel ko subscribe कर लीजिए ताकि जैसे भी नेक्स्ट वीडियो मैं अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और जो लोग Telegram group से जुड़ना चाहते हैं वो जो है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हुआ है, वहाँ से आप जुड़ सकते हैं। या फिर जो है अपने टेलीग्राम में at the rate the student type करके आप जो है इस लोगो वाले ग्रुप में आप वहाँ जुड़ सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं Transformer का दूसरा पार्ट। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे सबसे पहले EMF equation of Transformer, अर्थात EMF equation, equation of Transformer. देखिए EMF इक्वेशन क्या होता है Transformer का। तो देखिए Transformer का जो EMF इक्वेशन है उसकी RMS वैल्यू, अर्थात हम कहें E RMS वैल्यू वो होगा 4.44 into phi max into F into N। अब देखिए E RMS वैल्यू होती है, अगर हम प्राइमरी वाइंडिंग में जो है अगर EMF निकालना चाहते हैं तो हम N की जगह पे जो है NP रख देंगे, और अगर हम सेकेंडरी वाइंडिंग में निकालना चाहते हैं EMF तो हम NP की जगह पे NS रख देंगे, तो वहाँ पे हम जो है सेकेंडरी साइड में हम EMF निकाल सकते हैं। एक डिफिनीशन मैं यहाँ पे बता देता हूँ, वो होता है फॉर्म फैक्टर। फॉर्म फैक्टर एक वर्ड होता है, ठीक। फॉर्म फैक्टर होता क्या है, ये एक रेशियो है RMS value upon average value का ये रेशियो होता है, और इसकी वैल्यू हमेशा कांस्टेंट होती है, वो आती है 1.11, ठीक। ये होता है फॉर्म फैक्टर। तो EMF इक्वेशन जो है Transformer का वो है 4.44 into phi max into F into N। कभी-कभी देखता है कि अगर फ्लक्स डेंसिटी दिया हुआ है, अगर फ्लक्स डेंसिटी उसको रिप्रेजेंट करते हैं हम B से, अगर कई जगह दिया होता है फॉर्मूले में या फिर numerical में दे देता है फ्लक्स डेंसिटी की वैल्यू, अगर फ्लक्स डेंसिटी की वैल्यू दे दिया है तो वहाँ पे हम फार्मूला क्या डेवलप्ड हो जाएगा। देखिए B इज इक्वल टू होता है फाई अपॉन ए, तो यहाँ से फाई इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं, B इंटू ए। तो सेम फार्मूले में फाई मैक्स की जगह पे आप क्या करेंगे, B इंटू ए लिख देंगे और फार्मूला जो आपका नया बन के आ जाएगा वो हो जाएगा 4.44 into B into A into F into N। N जगह पे आप जो है तो एन पी रख सकते हैं, एन एस रख सकते हैं, जिस साइड का आपको जो है EMF निकालना होगा। ये RMS वैल्यू है, ध्यान रखिएगा, ये RMS वैल्यू का फॉर्मूला है।
तो इससे रिलेटेड एक numerical कर लेते हैं, फार्मूला भी आपको और अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पे numerical है ईएमएफ इक्वेशन से रिलेटेड। कह क्या रहा है numerical में कि एक Transformer की सेकेंडरी वाइंडिंग में उत्पन्न वोल्टेज आपको ज्ञात करना है, मतलब जो है ई आर एम एस की वैल्यू निकालनी है, जो भी सेकेंडरी साइड में जो कॉइल है उसमें निकालना है। कह रहा है कि जबकि सप्लाई फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है 50 साइकिल पर सेकेंड, मतलब जो है फ्रीक्वेंसी की वैल्यू दी हुई है 50 साइकिल पर सेकेंड दिया हुआ है। फ्रीक्वेंसी फ्लक्स यहाँ पे दिया हुआ है 1.35 वेबर पर मीटर स्क्वायर। देखिए यहाँ पे ये फ्लक्स डेंसिटी दिया हुआ है, आप इस बात का ध्यान रखिएगा। यहाँ पे बी की वैल्यू दी हुई है 1.35 weber per metre square. Flux per unit area को ही हम कहते हैं फ्लक्स डेंसिटी। नेक्स्ट है क्या है कि यहाँ पे देखिए एरिया दिया हुआ है, एरिया अर्थात ए की वैल्यू दिया हुआ है two into ten to the power minus two metre square. कह रहा है कि 100 सेकेंडरी के टर्न्स हैं, मतलब जो है एन एस की वैल्यू यहाँ पे कितनी है, 100 है। तो यहाँ पे आपको जो है ईएमएफ इक्वेशन से जो है ईएमएफ निकालना है सेकेंडरी साइड में। तो फॉर्मूला क्या होता है, ई इज इक्वल टू हो जाएगा आपका 4.44 इंटू फाइव एफ एन एस, ठीक है। लेकिन फाइव तो यहाँ पे दिया नहीं हुआ, बी की वैल्यू दी हुई है, तो phi equal to B into A होता है, मैंने बताया फार्मूले में आपको। तो यहाँ पे लिख देंगे 4.44 into B into A into F into N S, ये सेकेंडरी साइड के जो टर्न्स हैं। अब इस फार्मूले में जो है आप वैल्यू पुट कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। वैल्यू हो जाएगी 4.44 इंटू फ्लक्स डेंसिटी का मान कितना दिया हुआ है 1.35 इंटू एरिया दिया हुआ है 2 into ten to the power minus two into frequency दी हुई है 50 और नंबर ऑफ टर्न्स दिए हुए हैं 100। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो आंसर आपका आएगा 600 वोल्ट। तो इस फॉर्मूले का आप यूज करके सेकेंडरी साइड में जो है कितना ईएमएफ जनरेट होगा, कितना ईएमएफ प्रोड्यूस होगा, उसकी वैल्यू आप यहाँ से पता कर सकते हैं। तो ये था ईएमएफ इक्वेशन का यूज करके एक छोटा सा numerical. इससे जो है आपको समझ में आ गया होगा कि ईएमएफ इक्वेशन को हम कैसे यूज करेंगे। एग्जाम में सीधे ईएमएफ इक्वेशन भी कई कई बार पूछ देता है सीधे, तो आप इस फार्मूले को जरूर याद रखिएगा। अब नेक्स्ट है Transformer की इफिशियंसी। तो देखिए इफिशियंसी का फार्मूला क्या होता है, ये तो सभी चीज़ में आप लोगों ने पढ़े ही होंगे। इफिशियंसी होती क्या है, इसको हम ईटा से डिनोट करते हैं। इफिशियंसी हो जाएगी क्या होता है, आउटपुट अपॉन टोटल इनपुट, ठीक है, ये होता है इफिशियंसी। अगर आपको और इसको एक्सप्लेन करके लिखना है तो output upon output plus iron loss, iron loss plus copper loss, copper loss. तो ये हो जाएगा आपका इफिशियंसी का फार्मूला। आउटपुट अपॉन इनपुट क्या क्या होते हैं, आउटपुट जो मिलता है वो प्लस जितने लॉसेस होते हैं उसको जोड़ दिया जाए तो, तो टोटल इनपुट हो जाएगा। अगर आप परसेंटेज निकालना चाहते हैं तो आप क्या करिएगा, इसमें 100 से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो आपका परसेंटेज इफिशियंसी आपकी निकल जाएगी। अब नेक्स्ट पढ़ते हैं कि Transformer में कौन-कौन से लॉसेस होते हैं। तो लिख देता हूँ यहाँ पे Transformer में लॉसेस।
Transformer में कौन कौन से लॉसेस होते हैं? तो सबसे पहला जो लॉसेस है Transformer में वो होता है कोर लॉस, ठीक है। तो पहला लॉस है उसको हम कहते हैं कोर लॉस, या फिर उसको हम कहते हैं आयरन लॉस भी इसको कहते हैं, आयरन लॉस। देखिए कोर लॉस और आयरन लॉस ये हमेशा कांस्टेंट रहता है, किसी भी Transformer में ये हमेशा कांस्टेंट रहता है। ये उसकी बनावट पे डिपेंड करता है कि उसमें ये लॉसेस कितने होंगे। देखिए इसके अंतर्गत दो, दो और लॉसेस आते हैं। सबसे पहला आता है, इसमें ए पार्ट में लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, ये होता है हिस्टेरिसिस लॉसेस, हिस्टेरिसिस लॉसेस। दूसरा क्या है, वो है eddy current losses, eddy current losses. ये दोनों जो लॉसेस हैं वो Transformer में फिक्स्ड होते हैं, अर्थात कांस्टेंट होते हैं। इनकी बनावट के आधार पे जो है पहले से इनकी जैसी बनावट होगी उसके हिसाब से ये लॉसेस फिक्स होते हैं। देखिए अगर इन लॉसेस को आपको कम करना है, आयरन लॉसेस को आपको कम करना है, तो सबसे पहले आपको यूज क्या करना होता है, सिलिकॉन स्टील का जो है आप कोर यूज करेंगे, ठीक। और क्या करेंगे, इसको लेमिनेटेड होना चाहिए, लेमिनेटेड होगा तो आप जो है हिस्टेरिसिस लॉसेस और एडी करंट लॉसेस को कम किया जा सकता है। ये मैंने जो है शुरुआत में कंस्ट्रक्शन के ही टाइम बताया था कि इन दोनों लॉसेस को, दरअसल ये कांस्टेंट लॉसेस हैं तो इनको जाहिर सी बात है कंस्ट्रक्शन के टाइम ही इसको जो है लिमिटेशन अर्थात इसी को लिमिट किया जा सकता है, इसको कम किया जा सकता है। तो वो किसके कारण, सिलिकॉन स्टील का कोर आप यूज करिए लेमिनेटेड, तो आप क्या कर सकते हैं, हिस्टेरिसिस और एडी करंट इन दोनों लॉसेस को आप कम कर सकते हैं। अब दूसरा टाइप क्या है, दूसरा टाइप है कॉपर लॉसेस। कॉपर लॉसेस, अब देखिए कॉपर लॉस क्या होता है, ये फिक्स नहीं होता, ये वेरिएबल होता है। वेरिएबल क्यों होता है, क्योंकि देखिए सेकेंडरी वाइंडिंग का जो रेजिस्टेंस होता है उसके कारण जो है इसमें लॉसेस होते हैं। अब सेकेंडरी वाइंडिंग में क्या होता है कि करंट जो है उसमें तो वेरिएबल होती है, क्योंकि जैसा इनपुट होगा उसी अनुसार जो है नंबर ऑफ टर्न्स जो है फ्लक्स को कट करेंगे और उसमें करंट की वैल्यू जो है घटती बढ़ती रहती है। अब करंट जो है लोड के बढ़ने घटने के अनुसार जो है बढ़ेगी, उसी अनुसार जो है कॉपर लॉसेस भी बढ़ते हैं। कॉपर लॉस का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आई स्क्वायर आर. अब देखिए प्राइमरी का अगर कॉपर लॉस निकालना है तो प्राइमरी में करंट लिख देंगे और प्राइमरी का रेजिस्टेंस लिख देंगे तो प्राइमरी की तरफ लॉसेस हो जाएंगे। सेकेंडरी का निकालना है तो पी की जगह पे करंट जो है हम I S का यूज कर लेंगे और रेजिस्टेंस भी हम सेकेंडरी साइड का यूज कर लेंगे। अगर हम टोटल कॉपर लॉसेस निकालना चाहते हैं तो ये तो हो गया प्राइमरी साइड का जो copper loss plus I S का स्क्वायर इंटू आर एस, ये हो जाएगा आपका सेकेंडरी साइड का कॉपर लॉस। इन दोनों को आप जोड़ देंगे तो वो टोटल कॉपर लॉस हो जाएगा। और ये लॉस क्या होता है, ये होता है वेरिएबल लॉस होता है, ये फिक्स लॉस नहीं होता है, वेरिएबल लॉस इसको कहते हैं, ठीक है।
और ये करंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, इसके स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है ये लॉस। देखिए वन लाइनर ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि कौन इसमें जो है फिक्स लॉस है, कौन जो है वेरिएबल लॉसेस है, फार्मूला पूछ लेता है, कौन किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, इन कोर लॉस को जो है कैसे कम किया जा सकता है। ऐसे ही छोटे छोटे क्वेश्चन जो है वन लाइनर एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अब देखिए बात आती है कि कॉपर लॉस और आयरन लॉस को हम ज्ञात कैसे करते हैं। इसको ज्ञात करने के लिए दो टेस्ट होते हैं, उन दो टेस्ट के बारे में देख लेते हैं। सबसे पहला जो होता है, अगर हमको निकालना है कॉपर लॉस, कॉपर लॉस जो है किसी भी Transformer का हमें ज्ञात करना है तो उसके लिए जो टेस्ट यूज होता है उसको हम कहते हैं शॉर्ट सर्किट टेस्ट। देखिए इससे रिलेटेड बस नाम ही पूछेगा इसका, ये नहीं कि बहुत ज़्यादा इसके डिटेल में कंस्ट्रक्शन और ये सब पूछें, सिर्फ नाम आप याद रखिए। कॉपर लॉस को अगर फाइंड करना है तो हमें शॉर्ट सर्किट टेस्ट करना होता है। शॉर्ट सर्किट टेस्ट यहाँ पे लिख देता हूँ, शॉर्ट सर्किट टेस्ट। दूसरा, अगर हमको जो है आयरन लॉस ज्ञात करना है, आयरन लॉस जिसे हम कहते हैं कोर लॉस, कोर लॉस ज्ञात करना है तो इसके लिए हम कौन सा सर्किट टेस्ट करते हैं, उसके लिए हम करते हैं open circuit test, open circuit test. तो ये दोनों टेस्ट आप याद रखिएगा कि इस लॉस के लिए कौन सा सर्किट टेस्ट यूज होता है, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है Transformer में, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है Transformer में कि Transformer में देखिए अगर लॉसेस होगा, लॉस होगा तो क्या होगा, हीट डेवलप होगा, हीट डेवलप होगा और Transformer क्या होगा, हीट होगा, उसकी वाइंडिंग हीट होगी Transformer की और उसकी वाइंडिंग ख़राब होती जाएगी धीरे धीरे। तो इन्हीं सब चीज़ों के लिए हमें क्या ज़रूरत पड़ेगी, अब Transformer को ठंडा कैसे करते हैं, Transformer को ठंडा करने की हमें ज़रूरत पड़ेगी। तो Transformer को ठंडा करने की कितनी मेथड हैं उसके बारे में हम अब पढ़ेंगे। तो देखिए टोटल जो है फाइव टाइप होते हैं Transformer की कूलिंग के लिए, फाइव टाइप हैं Transformer की कूलिंग के लिए, जिसमें सबसे पहला जो है वो है नेचुरल एयर कूलिंग, जिसे कहते हैं हिंदी में प्राकृतिक हवा के द्वारा, natural air cooling, air cooling. तो इसमें हम क्या करते हैं, प्राकृतिक हवा, हिंदी में इसे कहते हैं प्राकृतिक हवा के द्वारा कूलिंग की जाती है। इसमें देखिए नेचुरल एयर कूलिंग जो होता है वो हम बहुत ही छोटे Transformer के लिए यूज करते हैं। जैसे मान लीजिए रेडियो हो गया, टेलीविज़न, इसमें जो Transformer छोटे-छोटे नहीं लगे होते हैं, आप टेलीविज़न में देख लीजिए, उसके लिए हम कोई कूलिंग सिस्टम लगाते हैं? कोई नहीं लगाते, वो जनरली रूम टेम्परेचर की हवा से ही जो है ठंडा होता रहता है। तो ये Transformer बहुत ही छोटे Transformer के लिए ये मेथड यूज किया जाता है, बहुत ही छोटे Transformer के लिए।
दूसरा आता है आपके उसके बाद forced air cooling. Forced air cooling मतलब क्या होता है कि हमें जो है नॉर्मल एयर से वो कूल नहीं हो सकता, नॉर्मल एयर से जो है उसकी कूलिंग नहीं की जा सकती, हमें उसके लिए फ़ैन लगाने की ज़रूरत पड़ती है। मतलब उसमें हवा दिया जाता है, हवा से जो है बाहरी हवा से उसे जो है ठंडा किया जाता है। ऐसे जो Transformer होते हैं वो सब स्टेशनों पे हम यूज करते हैं। सब स्टेशन पे जितने भी Transformer होते हैं, देखा होगा आपने, वहाँ पे जो है फ़ैन भी लगे होते हैं। कुछ Transformer होते हैं वहाँ पे जो है किनारे किनारे बड़े बड़े फ़ैन लगे होते हैं, जिसकी वाइंडिंग को जो है हमें ठंडा करने के लिए ये यूज होता है। तो इसीलिए हम इसको कहते हैं फोर्स्ड एयर कूलिंग। इसमें क्या होता है कि बड़े बड़े फ़ैन लगाने की ज़रूरत पड़ती है बाहरी तौर पे, उन्हें भी बिजली देनी होती है, तो बहुत ज़्यादा यूज में नहीं होता है, लेकिन ये होता है कि बड़े बड़े स्टेशनों पे इसका यूज होता है। फोर्स्ड एयर कूलिंग अर्थात हवा के ज़ोर से, अगर हिंदी में आप कहना चाहें तो इसको हवा के ज़ोर से जो है इसको ठंडा किया जाता है। नेक्स्ट नंबर है तीसरा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका नाम है कि oil immersed, oil immersed oil cooling, oil cooling. देखिए इस मेथड का हम यूज करके जो Transformer को ठंडा करते हैं, इसमें क्या करते हैं, हम पूरी कॉइल को जो है जितनी भी वाइंडिंग होती है उसको हम ऑयल में ही डुबो देते हैं। पूरी कॉइल अर्थात वाइंडिंग को जो है हम उसमें डुबो देते हैं। अब देखिए जैसे ही लॉसेस होंगे, Transformer जो है ऑयल में डूबा रहेगा तो उसकी वाइंडिंग क्या होगी, वो गर्म होगी लॉसेस के कारण। अब ये वाइंडिंग हो गया, अब दोनों तरफ दोनों वाइंडिंग को क्या किएंगे हम जो है ये Transformer ऑयल में डुबो देंगे। डुबोने के बाद जब ये गर्म होगा तो धीरे धीरे क्या होता है कि जो गर्म ऑयल होता है वो दूर हटता जाता है और उसका स्थान जो है ठंडा ऑयल जो है आकर के ले लेता है। तो इस मेथड से, इस तरीके से जो है इसकी कॉयल, इसकी वाइंडिंग जो है हम इसको ठंडा करते हैं Transformer को, इसीलिए इसका नाम है ऑयल इमर्स्ड ऑयल कूलिंग, मतलब ऑयल में डूबा रहता है और ऑयल से ही इसको ठंडा किया जाता है। अब देखिए इस मेथड को और भी इफेक्टिव बनाने के लिए क्या किया जाता है कि जो भी अगर ऑयल होता है वो ये एक ट्यूब के थ्रू जो है दूसरी तरफ जाता है और वहाँ पे क्या होता है एयर के द्वारा, एयर के द्वारा जो है उस ऑयल को जो है ठंडा कर लिया जाता है और इस ट्यूब के द्वारा फिर से वो ऑयल ठंडा होकर के जो है इस गर्म ऑयल की जगह स्थान ले लेता है। तो बस इसको जो है और इफेक्टिव बनाने के लिए इसको ट्यूब से जो है इस ऑयल को थोड़ा दूर किया जाता है और वहाँ पे गर्म ऑयल जो है एयर के द्वारा ठंडा होकर फिर से जो है वहाँ पे उसका स्थान लेकर के इस मेथड को इफेक्टिव बनाता है। इस मेथड का उपयोग जो है बहुत बड़े-बड़े जितने Transformer होते हैं, बहुत बड़े जो Transformer होते हैं वहाँ पे इसका यूज किया जाता है इस मेथड का। नेक्स्ट मेथड है फोर्थ नंबर, वो है ऑयल इमर्स्ड वाटर कूलिंग। इसका नाम है oil immersed, immersed water cooling.
देखिए इस मेथड में हम जो है कैसे Transformer को ठंडा करते हैं। देखिए इसमें भी वही काम होता है, क्या होता है कि हम Transformer की जितनी वाइंडिंग होती है उसको जो है हम ऑयल में डुबो देते हैं। अब ऑयल में जो है Transformer को जो है जितनी भी जो वाइंडिंग है उसको हमने डुबो दिया। अब जैसे ही Transformer हीट होगा तो क्या होगा, ऑयल जो है उसके चारों तरफ के वो हीट हो जाएंगे। अब ऑयल जब हीट हो जाता है तो उसके ऊपर हम क्या करते हैं, पानी डाल देते हैं, उसके पाइप के थ्रू पानी डालते हैं, जो टैंक होता है उसका, उस पर हम पानी डालते हैं बाहर से, जिसके कारण क्या होता है कि वो ठंडा हो जाता है। अब ये पानी डालते कैसे हैं, ये पानी जो है एक ट्यूब के थ्रू उसके बगल से गुजारते हैं। उसके बगल से जैसे ही पानी गुजरेगा तो उसमें ठंडा पानी होता है और उस ठंडे पानी के संपर्क में जो जो ऑयल आता रहता है वो ठंडा होता रहता है और जो है जो भी गर्म ऑयल होता है उसका स्थान लेकर के जो है इस मेथड से जो है हम Transformer को कूलिंग प्रोवाइड कराते हैं। इसको हम कहते हैं ऑयल इमर्स्ड वाटर कूलिंग। इसमें हम मेनली यूज करते हैं वाटर के थ्रू जो है हम इसको ठंडा करके करते हैं ऑयल जो होता है Transformer का। इसका यूज जो है जनरली जो है जो भी जनरेटिंग स्टेशन है, जनरेटिंग स्टेशन पे जो भी ट्रांसफॉर्मेशन यूज होता है जनरेशन स्टेशन पे, वहाँ पे हम जो है इस मेथड का हम यूज करते हैं। नेक्स्ट मेथड है वो है oil blast cooling. Oil blast cooling. अब देखिए इसमें ऑयल ब्लास्ट कूलिंग का जो यूज होगा इसमें भी हवा का ही यूज करेंगे हम जो है। वायु के द्वारा एक पंप होता है, इसमें एक रेडिएटर टैंक लगा होता है, रेडिएटर टैंक, रेडिएटर टैंक लगा होता है। उसके थ्रू जो है हम हवा का जो है प्रेशर डालते हैं, ठंडी हवा का, जिससे क्या करता है वो ऑयल को ठंडा करता है। जो भी गर्म ऑयल हो उसको वो ठंडा करके फिर जो है पुनः जो है Transformer के टैंक में उसको पहुंचा दिया जाता है। इस Transformer इस अर्थात इस मेथड का जो यूज होता है ऑयल ब्लास्टिंग कूलिंग का जो हम यूज करते हैं वो करते हैं करीब 500 केवीए, 500 केवीए से अधिक क्षमता वाले कैपेसिटी वाले जो Transformer होते हैं उसमें हम यूज करते हैं ऑयल ब्लास्ट कूलिंग का मेथड का यूज करते हैं। तो ये था डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेथड जिससे हम Transformer को कूल करते हैं, ठंडा करते हैं। ये बहुत ही आवश्यक होता है Transformer की कूलिंग के लिए। नेक्स्ट टॉपिक है Transformer में ही एक आपने नाम सुना होगा जिसका नाम है ऑटो Transformer. ऑटो Transformer. अब देखिए ऑटो Transformer का कंस्ट्रक्शन कैसे होता है। ऑटो Transformer होता क्या है? ऑटो Transformer में देखिए एक ही वाइंडिंग लगी होती है। एक ही वाइंडिंग क्या है कि इसका कुछ हिस्सा प्राइमरी की तरह वर्क करता है और इसका कुछ हिस्सा जो है इसका सेकेंडरी की तरह वर्क करता है। यहाँ पे देखिए हम लोग जो है इसका कुछ पार्ट जो है सेकेंडरी की तरह यूज कर लेते हैं और इसका जो है कुछ पार्ट हम जो है क्या करते हैं प्राइमरी की तरफ यूज कर लेते हैं। यहाँ से यहाँ तक पूरी कॉइलिंग जो वाइंडिंग हो गई ये एन वन हो गया और ये जो है यहाँ से यहाँ तक ये एन टू की तरह काम करेगा। इसमें बहने वाली करंट आई टू हो जाएगी और इसमें बहने वाली करंट जो है I one हो जाएगी। यहाँ से हमने क्या किया, सप्लाई दे दिया we one voltage का और यहाँ से हम क्या करते हैं आउटपुट ले लेते हैं we to या फिर यहाँ पे हम लोड लगा लेते हैं, ठीक है।
यहाँ पे हमने लोड लगा लिया। ये होता है ऑटो Transformer. देखिए इसके लाभ क्या क्या हैं ऑटो Transformer के। ऑटो Transformer के जो लाभ है, एडवांटेजेस हैं, दरअसल इसमें एक ही वाइंडिंग होने के कारण क्या होता है, इसमें मटेरियल कम यूज होता है। मटेरियल हमें कम यूज करना पड़ता है एक ही वाइंडिंग होने के कारण। दूसरा क्या है, ये थोड़ा सा सस्ता पड़ता है क्योंकि चीप, चीप पड़ेगा, क्योंकि अगर मटेरियल कम यूज होगा तो ये सस्ता होगा। लेकिन इसकी लिमिटेशन भी है। लिमिटेशन क्या क्या है इसकी, देखिए अगर वाइंडिंग जो है एक ही वाइंडिंग दोनों तरफ के लिए काम करेगी, प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों के लिए, तो शॉक लगने का खतरा, खतरा रहता, बना रहता है। मतलब जो है आपको इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है। हो सकता है प्राइमरी से ही लग जाए और या हो सकता है सेकेंडरी साइड से ही। लोड न हो तब भी आपको शॉक लगने का खतरा होता है। अब देखिए ऑटो Transformer का हम यूज कहाँ करते हैं। ऑटो Transformer का यूज जनरली जो है यूज होता है वो होता है वोल्टेज स्टेबलाइजर में, वोल्टेज स्टेबलाइजर में, ठीक। दूसरा है क्या है, मोटरों की जो भी वोल्टेज वेरिएशन होता है उसके लिए हम यूज करते हैं। जो भी मोटर्स हम यूज करते हैं मोटर के, के वोल्टेज वेरिएशन में, वोल्टेज वेरिएशन के लिए वेरिएशन। नेक्स्ट है कि इंडक्शन मोटर के स्टार्टर में भी हम इसका यूज करते हैं। इंडक्शन मोटर के स्टार्टर में हम क्या करते हैं, ऑटो Transformer का यूज करते हैं स्टार्टर के लिए, ठीक है। सेम एज इट इज जैसे नॉर्मल Transformer में हम ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो निकालते थे, same as it is transformation ratio इसमें भी निकल के आएगा, N two upon N one is equal to ये के होगा जो V two upon V one के बराबर होता है, ठीक है। अगर देखिए हमको इसको स्टेप अप और स्टेप डाउन की तरह अगर हम यूज करना चाहें तो कैसे यूज करेंगे। स्टेप अप में आपने सुना होगा कि जो है एन टू के जो है नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा होते हैं स्टेप अप में, तो जाहिर सी बात है हम क्या करेंगे, शुरू में जो हम एन वन जो यूज कर रहे हैं वो कुछ टर्म्स के लिए एन वन का यूज कर देंगे यहाँ पे, और पूरी कॉइल को जो है हम एन टू की तरह यूज कर लेंगे यहाँ से यहाँ तक के लिए। तो अब क्या करेगा, ये स्टेप अप के लिए तरह काम करेगा, और जो पहले मैंने बनाया था वो स्टेप डाउन के लिए काम करेगा, क्योंकि उसमें एन वन जो है नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा है, एन टू जो है वहाँ पे नंबर ऑफ टर्न्स कम है, क्योंकि हमने यहाँ पे टेपिंग कर दी है बीच से, ठीक है। अब देखते हैं इस Transformer में एक नया टॉपिक है, उसको हम कहते हैं इंस्ट्रूमेंट Transformer। दो तरह के होते हैं Transformer. इंस्ट्रूमेंट की तरह हम कैसे यूज करते हैं Transformer का, तो आप लोगों ने पढ़ा ही होगा। दो तरह के हैं Transformer, instrument Transformer, instrument Transformer. इसमें पहला क्या है, उसको हम कहते हैं करंट Transformer, जैसे नाम से ही आपको पता चल रहा है, जैसे देखिए बहुत बड़े बड़े लाइंस में, बहुत बड़े बड़े जो है अगर हाई वोल्टेज हाई करंट जो एक्स्ट्रा हाई लाइंस हैं उसमें हम करंट कैसे लाइन का करंट मेजर करेंगे, इसके लिए हम जिस इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं उसका नाम है करंट Transformer. इससे हम जो है हाई टेंशन लाइन में, एक्स्ट्रा हाई टेंशन लाइन में हम करंट की वैल्यू ज्ञात करते हैं। दूसरा क्या है, पोटेंशियल Transformer. पोटेंशियल Transformer का यूज सेम ही ऐसे ही है, जब हाई टेंशन होगा, एक्स्ट्रा हाई टेंशन जो लाइन होती है उसमें हम क्या करते हैं, लाइन में वोल्टेज को मापने के लिए हम यूज करते हैं, जिसका नाम है पोटेंशियल Transformer. पोटेंशियल Transformer, ठीक है। अब देखिए थोड़ा सा इसमें बता देता हूँ करंट Transformer होता क्या है और पोटेंशियल Transformer. देखिए करंट Transformer क्या होता है कि जो प्राइमरी वाइंडिंग होती है, प्राइमरी वाइंडिंग वो क्या होती है, मोटी तार होती है, मोटे तारों की बनाई जाती है मोटी तार, और इसमें कम टर्न होते हैं, टर्न जो है बहुत कम यूज किया जाता है, ठीक है। और इसको क्या करते हैं हम लाइन के सीरीज में लगाते हैं। ध्यान दीजिएगा आप लोग कि हमको क्या करते हैं, इसमें प्राइमरी वाइंडिंग को हम लाइन के सीरीज में लगाते हैं और सेकेंडरी वाइंडिंग से हम जो है कोई भी एम्पियर मीटर लगा देते हैं। कोई भी सेकेंडरी वाइंडिंग में, सेकेंडरी वाइंडिंग में क्या करते हैं हम, कोई भी हम एम्पियर मीटर लगा देते हैं और वो जो है एम्पियर मीटर हमें लाइन में बहने वाले करंट की वैल्यू बता देता है। ये है हमारा करंट Transformer का यूज। सेकेंडरी वाइंडिंग जो है हम क्या करते हैं, ये कम टर्न्स का नहीं, ये अधिक टर्न्स का होता है। ये भी आप ध्यान रखिएगा कि ये इसमें नंबर ऑफ टर्न्स जो है ज़्यादा यूज होते हैं। प्राइमरी में मोटी तार होती है, कम टर्न, और सेकेंडरी में क्या होता है, हम अधिक टर्न दे करके जो है हम बनाते हैं। इसके बाद आता है पोटेंशियल Transformer. पोटेंशियल Transformer का क्या यूज है मैं यहाँ बता देता हूँ। पोटेंशियल Transformer, पोटेंशियल Transformer जैसे हाई टेंशन लाइन हुआ, हाई टेंशन या फिर एक्स्ट्रा टेंशन लाइन में हम पोटेंशियल को मेजर करने के लिए हम यूज करते हैं इसका काम। देखिए ये क्या होता है कि ये एक स्टेप डाउन Transformer है, ये भी ध्यान रखिएगा। यहाँ पे मैंने बता दे रहा हूँ स्टेप डाउन Transformer है। कभी-कभी एग्जाम में पूछा भी जाता है ये कौन सा Transformer होता है, तो ये होता है स्टेप डाउन Transformer. और जो करंट Transformer था वो क्या हो गया, स्टेप अप। क्यों, आप देख लीजिए, यहाँ से भी अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि प्राइमरी क्या हुई है, कम टर्न्स की है और सेकेंडरी अधिक टर्न्स का। तो इससे क्या पता चल रहा है, ये है स्टेप अप Transformer. ये नहीं भी बताता तो कई लोग इसको जान सकते थे, लेकिन मैं बता दे रहा हूँ कि कम टर्न होगा प्राइमरी में और सेकेंडरी में अधिक टर्न, जिससे आप कह सकते हैं कि जो करंट Transformer है वो है स्टेप अप और पोटेंशियल जो Transformer है उसे हम कहते हैं स्टेप डाउन Transformer. तो स्टेप डाउन में अगर पता चल गया आपको तो मतलब क्या है, प्राइमरी जो टर्न होगा, प्राइमरी साइड में जो नंबर ऑफ टर्न्स होंगे वो क्या होंगे, ज़्यादा, और एन एस अर्थात सेकेंडरी साइड में जो नंबर ऑफ टर्न्स होंगे वो क्या होंगे, कम टर्न्स होके ये बनाया जाता है। इसके बहुत से फ़ायदे हैं, फ़ायदे भी बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अगर फ़ायदे बताएंगे तो एग्जाम में ज़्यादा पूछता नहीं। फ़ायदे क्या हैं कि ये जो है कि ख़राब मीटर जो भी होता है लाइन में उसको बदलने के लिए काम आता है, ठीक है। इंस्ट्रूमेंट Transformer के कारण क्या होता है, एमीटर तथा वोल्ट मीटर का जो है साइज जो है कम हो जाता है, बहुत बड़े साइज का यूज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, कीमत में सस्ता पड़ता है। इंस्ट्रूमेंट Transformer जो भी यूज होते हैं, जो भी करंट Transformer और पोटेंशियल Transformer हैं, पावर की खर्च कम होती है और एक से अधिक भी जो है अगर हम मीटर हम जो है एक इंस्ट्रूमेंट Transformer में हम प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। Transformer में एक नया शब्द होता है जिसको हम कहते हैं लीकेज फ्लक्स। ये कभी-कभी पूछा जाता है लीकेज फ्लक्स होता क्या है। देखिए लीकेज मतलब क्या है कि ये कहीं ना कहीं लीक कर रहा है, कुछ फ्लक्स जो है आप लीक कर रहा है, बहुत माइन्यूट सा, आप उसको पता नहीं कर पा रहे हैं। देखिए मैं डायग्राम से इसको कैसे बता देता हूँ कि होता क्या है कि मान लीजिए एक Transformer है, Transformer का मैंने यहाँ पे डिज़ाइन बना दिया, ठीक। अब ये हो गया कि पहला जो है ये प्राइमरी साइड हो गया, प्राइमरी कॉइलिंग, ये दूसरा हो गया सेकेंडरी कॉइलिंग, ठीक। अब क्या हुआ, प्राइमरी में हमने सप्लाई दे दिया, सप्लाई दे दिया तो क्या हुआ, इसमें फ्लक्स जनरेट हुआ, मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हुआ फ्लक्स। अब फ्लक्स को जो है सेकेंडरी कॉइल जो है कट करेगा। अब प्राइमरी में जो है फ्लक्स जनरेट होता है, कट करता है, तो ये टर्न्स जो है अपनी फ्लक्स को भी तो कट करेंगे, और इस फ्लक्स को जब अपने भी कट किया जाएगा तो एक खुद एक जो है लीकेज फ्लक्स जो है जनरेट होता है, इसे हम कहते हैं लीकेज फ्लक्स, ठीक है। प्राइमरी साइड में same as it secondary side में भी जो है करंट डेवलप होगी, इसके कारण भी तो मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट हो जाएगा, और खुद ये लाइंस जो हैं खुद के फ्लक्स को भी कट करेंगी, खुद के फ्लक्स को भी कट करेंगी, तो थोड़ा सा जो है एक सेकेंडरी साइड में भी जो है लीकेज फ्लक्स जनरेट हो जाता है। ये अपने खुद के जो फ्लक्स को जो कट करती हैं उसे ही हम कहते हैं लीकेज फ्लक्स। और ये जो है उसमें उत्पन्न जो ईएमएफ होता है, ईएमएफ जो जनरेट होता है उसके अपोजिट होते हैं, उसका ये विरोध करते हैं, और इसमें जो करंट बहती है उसका भी जो है थोड़ा अपोज करते हैं। इनकी डायरेक्शन जो है दोनों अलग-अलग होती है। तो लीकेज फ्लक्स आपको लोगों को समझ में आ गया होगा, प्राइमरी और सेकेंडरी टाइम साइड दोनों साइड में जो है ये फ्लक्स जनरेट होता है खुद के नंबर ऑफ टर्न्स के द्वारा काटने के कारण। अब नेक्स्ट है कि हम दो Transformer को कैसे आपस में जोड़ते हैं, कौन-कौन से मेथड से हम जो है दो Transformer को आपस में जोड़ते हैं, तो देखते हैं कि वो कौन-कौन से मेथड हैं। Method of, method of transformer, transformer grouping जिसे कह सकते हैं आप, Transformer ग्रुपिंग। सबसे पहला है इसमें सीरीज ग्रुपिंग।
Series grouping. Series grouping मतलब क्या है, दो Transformer को हमें सीरीज में जोड़ना है। देखिए सबसे पहले मैं बता दूं कि Transformer को अगर ग्रुपिंग करना चाहते हैं, मतलब एक से दो अधिक Transformer को आपस में जोड़ना चाहते हैं, उसके लिए कंडीशन क्या होती है। सबसे पहले की कंडीशन मैं बता दूं, यहाँ पे फेज सीक्वेंस सेम होना चाहिए, फेज सीक्वेंस जो है आपका सेम होना चाहिए, वोल्टेज रेशियो जो है दोनों Transformer का जो है सेम होना चाहिए, वोल्टेज रेशियो सेम होना चाहिए, और जो है परसेंटेज वोल्टेज ड्रॉप जिसे कहते हैं परसेंटेज वोल्टेज ड्रॉप जो होगा वो भी सेम होना चाहिए, नो लोड और फुल लोड की कंडीशन में जो वोल्टेज ड्रॉप होता है। दूसरी बात जो है कि पोलैरिटी, पोलैरिटी भी आपको ध्यान देनी पड़ेगी। अगर आप पैरेलली में जोड़ते हैं, पैरेलल कनेक्शन करते हैं, तो उसमें पोलैरिटी का भी आपको बहुत ध्यान देना होगा। तो ये हो गई इसके लिए कंडीशन, तभी हम जो है Transformer की ग्रुपिंग कर पाएंगे। सबसे पहला है सीरीज ग्रुपिंग। सीरीज ग्रुपिंग में क्या होता है कि हम दो Transformer को सीरीज में जोड़ देते हैं, प्राइमरी को प्राइमरी के साथ सीरीज में और सेकेंडरी को सेकेंडरी साइड के साथ सीरीज में जोड़ देते हैं। देखिए मैं यहाँ पे डायग्राम बना दे रहा हूँ। यहाँ पे मैंने Transformer बना दिया, ये हो गया इसकी प्राइमरी कॉइल, ठीक है, पहले Transformer की। फिर इसके बाद से सेकेंडरी की जो है प्राइमरी कॉइल यहाँ पे हो गया, ठीक, यहाँ से एंट्री इनपुट कर दिया मैंने। फिर ये हो गया सेकेंडरी, फिर ये हो गया सेकेंडरी। देखिए इसको जो है मैंने दोनों को प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों को मैंने क्या किया है, सीरीज में जोड़ दिया है, प्राइमरी और सेकेंडरी। ये Transformer हो गया, तो इसे कहते हैं सीरीज ग्रुपिंग। नेक्स्ट मेथड है वो है पैरेलल ग्रुपिंग। पैरेलल ग्रुपिंग इसमें हम ये जो है एक डायग्राम से देख लेते हैं पैरेलल ग्रुपिंग क्या होती है। देखिए यहाँ पे जो पहला डायग्राम आप देख रहे होंगे ये सीरीज ग्रुपिंग का है, दूसरा यहाँ पे जो है पैरेलल ग्रुपिंग का। देखिए प्राइमरी साइड जो यहाँ पे देख रहे हैं उसका जो दूसरा पॉइंट है वो नेक्स्ट वाले के दूसरे से कनेक्टेड है, देखिए प्राइमरी से। फिर उसके बाद से इसका पहला जो पॉइंट है यहाँ पे हमने क्या किया है, पहले वाले से कनेक्ट किया गया है यहाँ इस पॉइंट से। सेम एज it is आप सेकेंडरी में देख लीजिए, ये पहला पॉइंट मैं कंसीडर कर लूँ तो इसका जो सिरा है दूसरे वाले के पहले से जुड़ा हुआ है और इसका जो दूसरा सिरा है वो नेक्स्ट वाले के दूसरे सिरे से जुड़ा हुआ है। इसी को तो हम कहते हैं पैरेलल कनेक्शन। मान लीजिए एक रेजिस्टेंस है, दो रेजिस्टेंस मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये दो रेजिस्टेंस है, इसका इस पहला सिरा पहले से है, इसका दूसरा, इसका भी पहला और ये दूसरा। इसको हम अगर, अगर हमें पैरेलली कनेक्ट करना हो तो क्या करना होगा, पहले को पहले से जोड़ेंगे और दूसरे को दूसरे से जोड़ दिया तो ये हो गया कि नहीं पैरेलली कनेक्शन, यही तो होता है पैरेलल कनेक्शन। तो देखिए इसमें भी मैंने क्या किया हुआ है, देखिए डायग्राम में दिया हुआ है कि प्राइमरी का जो पहला सिरा है दूसरे वाले के जो प्राइमरी है उसके भी पहले कनेक्शन से जोड़ा हुआ है। तो ये हो गया आपका parallel grouping. Same as it is next method है वो है series parallel grouping. Series parallel grouping, फिर उसके बाद आता है पैरेलल सीरीज ग्रुपिंग।
देखिए बस नाम ही आपको याद रखने हैं, बस एक बार आपको इंट्रोडक्शन में दे रहा हूँ, बहुत डिटेल में नहीं जा रहा हूँ। और ये चौथा मेथड हो गया। इन चार मेथड से जो है हम Transformer की ग्रुपिंग करते हैं, एक से दूसरे से हम Transformer को जोड़ते हैं। नेक्स्ट एक पॉइंट है, कभी-कभी एग्जाम में पूछा जाता है, हो सकता है आपके लिए भी पूछा जाए कि Transformer को हम डीसी पर क्यों नहीं जोड़ते, मतलब जो है हम Transformer को डीसी सप्लाई क्यों नहीं जोड़ते, क्यों क्यों नहीं? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आता है। तो देखिए कोई भी जो अगर डीसी सप्लाई होती है वो क्या होती है, कांस्टेंट होती है, उसमें डायरेक्शन जो है चेंज नहीं होता है। लेकिन आपको Transformer का जो प्रिंसिपल है आपको पता है किस पे काम करता है, ये काम करता है म्यूचुअल इंडक्शन। म्यूचुअल इंडक्शन अगर क्या होगा कि करंट में कोई वेरिएशन नहीं हो रहा है, कोई चेंज ही नहीं आ रहे हैं, तो क्या होगा कि इंडक्शन तो डेवलप ही नहीं होगा, फ्लक्स ही जनरेट नहीं होगा, तो फ्लक्स कट कौन करेगा? फ्लक्स कट नहीं करेगा तो सेकेंडरी साइड में तो ईएमएफ ही नहीं जनरेट होगा। तो इसीलिए हम जो है किसी भी Transformer को डीसी सप्लाई नहीं देते हैं, म्यूचुअल इंडक्शन इसमें बिल्कुल भी काम नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि हम जानते हैं डीसी सप्लाई में फ्रीक्वेंसी हमारी क्या होती है, वो होती है जीरो, क्योंकि वो क्या होता है डीसी हमारी कांस्टेंट फ्लो करती है, ठीक। नेक्स्ट जो है लास्ट टॉपिक है Transformer को हम कैसे बचाने के लिए कौन-कौन सा इक्विपमेंट हम जो है प्रोटेक्टिव डिवाइस हम यूज करते हैं। ये इस टॉपिक का मुझे लगता है लास्ट टॉपिक है, तो हम देख लेते हैं इसका कि Transformer के लिए protective device, transformer protective device. तो सबसे पहला मैं प्रोटेक्टिव डिवाइस बताता हूँ, उसका नाम है ब्रीदर। ब्रीदर, ब्रीदर का काम क्या होता है? देखिए जो भी हम Transformer की कूलिंग करते हैं, अगर हम कूलिंग जो है एयर कूलिंग करते हैं तो हवा में क्या होता है, नमी होती है, और ये नमी जो है Transformer ऑयल के साथ जो है मिल जाए अगर जो, तो वो उस ऑयल को ख़राब कर सकती है। तो इसी ब्रीदिंग मतलब इसी एयर में से हम उसकी नमी को जो हटाने के लिए एक पाइप के थ्रू जो है हम एक ब्रीदर इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं। उसमें क्या होता है, हम यूज करते हैं सिलिका जेल। सिलिका जेल का हम यूज करते हैं। ये क्या करता है, इसके थ्रू हम हवा को पास कराते हैं, एयर को पास कराते हैं, और ये क्या करता है, ऑयल को हमारे कूल करता है, ठंडा करता है। लेकिन इस एयर में जो है जो नमी होती है वो सिलिका जेल जो है उसको सोख लेता है, और धीरे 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 सिलिका जेल का जो रंग जो है नमी सोखने के कारण क्या होता है, नीला हो जाता है। कई दिनों बाद जो है अगर वो देख लीजिए, आप उसको चेक करिए कि अगर वो नीला हो गया मतलब जो है कि हमको सिलिका जेल को बदल देना चाहिए, अब उसमें जो है नमी सोखने की जो क्षमता है वो रही नहीं। तो इस जो है ब्रीदर का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है, ये हमारी ऑयल में जो है नमी पहुंचने से एयर के थ्रू उसको रोकता है।
हम सिलिका जेल की जगह पे कई बार जो है कॉपर सल्फेट का भी यूज करते हैं। कॉपर सल्फेट का भी हम अगर यूज करना चाहें तो यूज करते हैं, कई जगह यूज होता भी है ब्रीदर में। तो सिलिका जेल और कॉपर सल्फेट दोनों जो है एयर से नमी सोखने का काम करते हैं। नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट है वो है कंजर्वेटर। कंजर्वेटर, अब देखिए कंजर्वेटर का काम क्या है। देखिए कंजर्वेटर होता क्या है, कंजर्वेटर जो है एक प्रकार का ड्रम होता है और ये कहाँ लगा होता है, Transformer के ऊपरी सतह पे जो है, टैंक के ऊपरी सतह पे ये लगा रहता है। दरअसल होता क्या है, यह एक पाइप के द्वारा जो है Transformer के जो मेन तेल होता है, मेन ऑयल होता है, उससे जुड़ा होता है पाइप के थ्रू। अब क्या होता है, जब भी जो है लगभग तेल जो है आधे से अधिक इसमें भी भरा होता है, कंजर्वेटर में भी आधे से अधिक तेल इसमें भरा होता है। जैसे ही मान लीजिए टैंक का तेल जो है गर्मी के कारण फैलेगा, वह कंजर्वेटर के जो है खाली स्थान पर पहुंच जाता है। जो भी कंजर्वेटर होता है उसके खाली स्थान पर पहुंच जाता है और उस स्थान का जो हवा होती है, जो हवा होती है वो ब्रीदर के थ्रू वो बाहर निकल जाती है। कुछ समय बाद क्या होता है, जब फिर ठंडा होता है तेल तो वो सिकुड़ता है। सिकुड़ना जब शुरू होता है तो वो फिर से जो है ब्रीदर के थ्रू हवा उसके अंदर पहुंच जाती है कंजर्वेटर के, और जो है जो ऑयल होता है वो टैंक जो है खाली स्थान में वहाँ पे फील हो जाता है, भर जाता है। ठीक है, ये काम होता है आपका कंजर्वेटर का। एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसको हम कहते हैं ऑयल गेज। ऑयल गेज, ठीक है, ये क्या होता है, कंजर्वेटर में जो भी तेल की मात्रा होती है उसको मापने के लिए इसका यूज हम करते हैं। जब भी मान लीजिए तेल की कमी हो जाती है तो उसमें उस समय जो है उसमें एक अलार्म लगा होता है ऑयल गेज में, वो अलार्म बजना लग, बजने लगता है, जिससे हमें पता चल जाता है कि अब जो है लगता है कंजर्वेटर में तेल की थोड़ी कमी हो गई है, तो हम जो है नया तेल जो है उसका रिप्लेस करते हैं या फिर और उसमें फिल करते हैं। नेक्स्ट है Transformer में एक इक्विपमेंट लगा होता है जिसको हम कहते हैं टैप चेंजर। टैप चेंजर, देखिए टैप चेंजर का काम क्या होता है। टैप चेंजर होता है ये Transformer की जो भी आउटपुट वोल्टेज होती है उसको घटाने या बढ़ाने के लिए हम उपयोग करते हैं।
लास्ट में एक numerical कर लेते हैं, उसके बाद से इस चैप्टर को theory जो है वो cover हो जाएगी। तो देखिए numerical में क्या कह रहा है कि एक one thousand is to five के करंट Transformer, देखिए करंट Transformer दिया हुआ है, इससे जो मीटर जुड़ा हुआ है वो पाँच एम्पियर रेंज का है। कह रहा है कि यदि Transformer को लाइन पर जोड़ने से उसका एम्पियर मीटर जो है चार एम्पियर रीडिंग दे रहा है, जो एम्पियर मीटर इसमें जोड़ा गया है जिसका रेंज दिया हुआ पाँच एम्पियर, वो जो है चार एम्पियर की रीडिंग देता है। कह रहा है कि लाइन करंट ज्ञात करना है, अर्थात लाइन में कितना करंट फ्लो कर रहा है, कितना एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है, ये हमें ज्ञात करना है। देखिए one thousand is to five दिया हुआ है, ये है क्या, ये है आपका ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो, जो आप पढ़े होंगे I P upon I S होता है। ठीक है, तो वो हो जाएगा वन थाउजेंड अपॉन फाइव। देखिए मैंने बताया था कि के इज इक्वल टू क्या होता है, V S upon V P, Is equal to N S upon N P is equal to current के केस में क्या होता है, I P upon I S. तो यही है, ये I P upon I S है वन थाउजेंड अपान फाइव। लेकिन क्या क्या रहा है कि जो पाँच एम्पियर रेंज का जो एम्पियर मीटर जोड़ा गया है उसमें रेटिंग, उसमें जो है रीडिंग कितनी आ रही है, चार एम्पियर की रीडिंग दे रहा है। लाइन करंट अगर आपको ज्ञात करना होगा, लाइन करंट अगर आपको ज्ञात करना है, लाइन करंट, लाइन करंट तो वो क्या हो जाएगा, के इंटू एम्पियर में जो रीडिंग आ रही है उसकी वैल्यू, तो कितनी आ रही है, फोर। तो यहाँ से निकल सकता है one thousand upon five into four, तो हो जाएगा आपका कितना, पाँच दूना दस, ये हो जाएगा दो सौ गुणे चार कितना हो जाएगा, आठ सौ एम्पियर। अर्थात लाइन की जो करंट की वैल्यू है वो है आठ सौ एम्पियर करंट आ रहा है। तो दोस्तों मैंने Transformer से रिलेटेड जितने भी थियरीज थे, जो भी इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स थे, जो भी इंपॉर्टेंट फार्मूले थे, उसको मैंने इस वीडियो में cover कर दिया है। दो पार्ट में मैंने ये जो है चैप्टर पढ़ाया हुआ है। अगर कोई भी टॉपिक अगर छूटता है या फिर जो भी क्वेश्चन या फिर कोई भी टॉपिक आपको समझ में नहीं आता है तो कमेंट सेक्शन में आप बताइए कि मैं उस टॉपिक को जो है नेक्स्ट वीडियो में और एक्सप्लेन कर दूंगा। और मैं सोचा हूँ कि इसका एक और पार्ट लेके आऊँ जिसमें वन लाइनर जो क्वेश्चन है छोटे छोटे उसका जो रिवीजन, क्विक रिवीजन हम जो है पाँच दस मिनट में कर सकें, तो उसका मैं नेक्स्ट पार्ट लेके आऊँगा। जनरली जो है Transformer में इतने ही टॉपिक्स थे और इसको जो है मैंने रेलवे के लिए जो जो भी इंपॉर्टेंट था Transformer में मैंने उसको यहाँ पे cover कर दिया है। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइए, और जो लोगों ने channel ko subscribe नहीं किया है channel ko subscribe कर लीजिए ताकि जैसे भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you दोस्तों, best of luck.